हेलो प्रेंड्स वेलकम टू माई इस्टरी फीट ओफ फीजिकल एजुकेशन चैनल दोस्तों बिहार या स्टेट दोहजाज 24 की परिच्छा तीथी घोसित हो गई है उसी के सम्मध में इंफोर्मेशन है तो दोस्तों सभी आप लोग रेडी हो जाएए आपके पास अब टाइ नहीं है इस पेपर को प्रिप्रेशन करने के लिए जल्दी से जल्दी रिविजन कीजिए पहले इंफोर्मेशन देखिए क्या आया हुआ है ग्यारत तारीक को आपको आया हुआ है तो यहां पी बताया गया है कि स्री आनंड किसोर अध्यच बिहार विद्याले परिच्छा और समीती ने बताया कि माध्मिक सिच्छक पातता परिच्छा यह इस्ट्रिट दोहजर चोबिस की जो पर्थम पेपर है पेपर वन जो 910 का होता है पेपर वन पेपर टू 1112 का तो पेपर वन के बिभीन बिस्यों की जो परिच्छा है वो दिनांग 18-5-2024 से 29-5-2024 याने क 26-2024 तक दो पालियो में निधायत के अंदरों पर कम्पीटर बेस्ट टेस्ट के माध्यम से आयोजित की जाएगी तो यह तरह किएगा पेपर वन जो है 18 माई से 29 माई तक पेपर टू जो है 11 जून से 20 जून तक दो पालियो में संपन होंगी वो भी आनलाइन मोड याने कम् जाम होगी और जो इंफोर्मेशन है कि विदित होगी समीती द्वारा आविद इस पेपर वन के विभिन बीसियों की पेपर होने के लिए 3,69,489 अभिर्थियों तथा पेपर टू में सभी बीसियों में 2,37,442 अभिर्थियों ने आनलाइन आविदन किया है इस प्रकार मादमी सिच्छक पातता परिच्छा 2024 यह स्टेट पेपर वन पेपर टू को मिला करके कुल 5,96,931 अभिर्थियों ने आनलाइन आविदन किया है यहाँ पे महतपुड इंफर्मेशन है दोस्तों कि इस परिच्छा के पेपर वन में समलित होने वाले अभिर्थि का प्रवेश पत्र जो है वो सेकेंडरी बिहार बोर्ड आनलाइन डाट कॉम पर अपलोड कर दिया गया है इस बेपसाइट पर जाकर कि अपना-पना एर्मीट कार्ड आप सब डाउन्लोड कर सकते हैं याँ यूजर आईडी के रूप में आपना अपीकेशन नमबर डालेंगे और पास्वर्ड के रूप में अपना जन्लोड डालेंगे इस प्रकार आपका हो उसका उपयोग करके सम्मीती के उक्त बेवसाइट पर अपना मून प्रविस पत्र आप सब डाउनलोड कर सकते हैं पाच्वा पॉइंट है कि इस परिच्छा में paper 1 का paper 2 का प्रवेश पत्र जो है जुन में होगा paper 2 ठीक है paper 2 जुन है 11 से 20 जुन में होगा तो उसका जुन मां के पर्थम सप्ता में समीति के उक्त बेव साइट पर अपलोड कर दिया जाएगा इस परिच्छा का आईजन प्रती दिन दो पालियों में किया जाएगा दोस्तों प्रथम पालियों की परिच्छा जो है पुरुवाहन दस बजे से लगर अपराहन बारात तीस बजे तक और दूसरी पाले की 3 से लेकर 3 बजे से लेकर 5-30 बजे तक निधायद होगा अदिभ्याम अभ्यर्थियों के लिए प्रती गंटा 20 मिनट अतरिक समय दिया जाएगा ठीक है एंट तो परिच्छा के दौरान अभ्यर्थियों के लिए प्रथम पाली की परिच्छा सुरू होने से डिढ़ घंटा पहले आपको यानिकी साहे आठ बजे रिपोर्टिंग ताइब निधायत की गई ही वही गेट बंध होने का समय साहे नो बजे निधायत है बिलन से आने पर जो है कोई आपको सुधा नहीं दिया जाएगा इसी प्रकार दिती पाली में भी देड़ घंटा पहले यानिकी देड़ बजे रिपोर्टिंग ताइम होगा और गेट बंध होने का समय धाय बजे तो दोस्तों इस प्रकार आपका इंफोर्मेशन है आपके पास अब ताइम नहीं है अपना प्रिप्रेशन शुरू कर दिजिए तो यह महत्पूर्मेशन देने के लिए मैंने आपको एफ वीडियो बनाया है तो दोस्तों आगे जो भी इंफोर्मेशन होगा दोस्तों मेरी चैनल पर जूड जाए हैोदी वीडियोлом वीडियो से समें हैं आपके पास टाइम नहीं है चाहे यह स्टेट का तयारी कर रहे हूँ चाहे बीपे सीटी यारी 3 का तयारी कर रहे हूँ तो दोस्तों मिलते हैं लेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में तब तक के लिए जाएगे झाल चाहे हूँ झाल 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 झाल